हाँ जी तो कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज बनाते हैं बिहारी स्टाइल में ये झोरी बड़ी, यानी कि कढ़ी बड़ी। पर इसमें हम ना तो बेसन यूज़ करेंगे, ना ही लहसुन प्याज का। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है ये दो भाग मसूर की दाल और एक भाग चने की दाल। इसे चार पाँच घंटे अच्छे से भिगो देंगे और उसके बाद हम इसे एकदम महीन पीस लेंगे, बिल्कुल इस तरीके से। तो बस इसी से हम आज बनाने वाले हैं ये कढ़ी बड़ी। तो इस पिसी हुई दाल में डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी और बिल्कुल थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर। साथ ही डालेंगे थोड़ा सा खड़ा जीरा और चुटकी भर हींग। तो इसमें जीरा और हींग का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो इस पिसी हुई दाल में सभी चीज़ें डालने के बाद इसे अच्छे से हमें फेंटना है। तो चम्मच से ये काम नहीं हो पाएगा तो बिल्कुल हमें हाथ से इसे अच्छे से फेंटना होगा और इतना फेंटना है इसे कि एकदम फेंटते फेंटते ये हल्की हो जाए। तो जितना अच्छा से ये फेंटा हुआ रहेगा उतनी ही अच्छी ये बड़ी बनेगी। तो बिल्कुल पाँच सात मिनट तक हमें इसे फेंट लेना है और उसके बाद कढ़ाई में ऑयल को गर्म करके इसे हम छोटी छोटी बड़ियों की तरह बना लेंगे। तो बिल्कुल छोटे साइज़ में ही बनाना है हमें इसे अभी, क्योंकि बाद में ये ग्रेवी में जाने के बाद अच्छे से फूल करके डबल साइज़ में हो जाती है। तो नॉर्मली जो कढ़ी बड़ी बनती है वो बेसन से बनाई जाती है, पर बिहार में जो हम बनाते हैं झोरी बड़ी, वो इस तरीके से दाल को पीस कर बनाई जाती है और इसका एक अलग ही टेस्ट आता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो बहुत छोटी सी वीडियो है, रेसिपी को सही समझने के लिए आप पूरी वीडियो ज़रूर देखिए। बहुत ही टेस्टी सी कढ़ी बड़ी बनती है इस तरीके से जब आप दाल को पीस कर बनाएंगे और एकदम फूली फूली सॉफ्ट ये बड़ी बनती है। तो वैसे भी ये खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है कि जब भी आप इसे फ्राई करके ऐसे बनाएं तो आधे तो लोग ऐसे ही स्नैक्स की तरह खा लेते हैं। तो बना ली है मैंने यहाँ पे अपनी ये साड़ी बड़ी दाल की और ये बहुत ही फूली, बहुत ही सॉफ्ट बनी थी। तो इसके बाद अब हम लेते हैं एक कटोरी दही और इसमें हम डालेंगे ये जो दाल हमने पीसा था उसका पेस्ट तीन से चार चम्मच। तो इसे बनाने के लिए मैंने बेसन का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया, इसी दाल से ही हम बनाएंगे। तो दही में डाल दिया है ये पिसा हुआ दाल तीन चार चम्मच, डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा ही लाल मिर्च का पाउडर और इसमें डाल देंगे अब हम पानी जितना हमें कढ़ी के लिए ग्रेवी चाहिए उतना। तो तो इस तरीके से हम ये घोल रेडी कर लेंगे पहले और उसके बाद एक कढ़ाई में डालेंगे सरसों का ऑयल और लेंगे ये तड़का, जीरा, सूखी लाल मिर्च, तेज़पत्ता और थोड़ा सा मेथी और ये तड़का डाल देंगे ऑयल में। जब ये तड़का पक जाए डालेंगे थोड़ी सी हींग, बिल्कुल थोड़ी सी। और इसके पकने के बाद अब हम ये जो घोल बना करके रखा है हमने दही, दाल और थोड़े से मसालों का, ये घोल डाल देंगे।
और इसे हम लगातार चलाते हुए चार पाँच मिनट पहले पकाएँगे जब तक कि ये अच्छे से उबलने ना लगे। तो जब इसमें अच्छा सा बॉयल आ जाए तब हम इसमें डाल देंगे अब स्वाद के अनुसार नमक। हमने नमक इसमें पहले मिक्स नहीं किया था तो कढ़ी के लिए हम इसमें नमक डाल देते हैं। और नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद अब इसमें डाल देंगे हम ये जो फ्राई करके हमने बड़ी रखी थी दाल की। तो इस कढ़ी बड़ी को या झोरी बड़ी को हम बेसन से नहीं बना रहे हैं, बल्कि दाल से बना रहे हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो ज़रूर आप एक बार इस तरीके से बना करके देखिएगा। तो इसमें प्याज लहसुन का भी यूज़ नहीं किया जाता इस कढ़ी के लिए। बहुत ही सिंपल तरीके से बनती है पर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। और जगह कढ़ी थोड़ी सी गाढ़ी बनाई जाती है, पर बिहार में जो बनती है झोरी बड़ी ये थोड़ी सी पतली होती है, तो पतली ग्रेवी वाली होती है और इसे झोरी कहा जाता है। तो बस बड़ी डालने के बाद इसे हम चार पाँच मिनट और अच्छे से पकाएंगे मीडियम आंच पर। तो ये जो बड़ी है एकदम फूल करके डबल साइज़ में हो जाती है। तो वैसे तो रेडी हो चुकी है हमारी ये कढ़ी बड़ी, पर इसे थोड़ा और चटपटा बनाने के लिए हम लगाएंगे इसके ऊपर एक और तड़का। लेंगे घी, उसमें जीरा, थोड़ा सा ही लाल मिर्च का पाउडर और बिल्कुल थोड़ी सी हींग, और ये तड़का हम डाल देंगे इस झोरी बड़ी में। तो कई लोगों को ये डबल तड़का पसंद नहीं आता, तो मैंने पूरी कढ़ी में नहीं लगाया है, आधी कढ़ी में मैंने ऐसे तड़का लगाया है डबल और आधी ऐसे ही रखी है। तो ये तड़का लगाने से ये और भी ज़्यादा चटपटी और टेस्टी लगती है। आप चाहे तो प्लेन भी रख सकते हैं या इस तरीके से ऊपर से घी, जीरा, हींग का तड़का लगा सकते हैं, और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो इसे मैंने सर्व किया गर्मा गर्म चावल के साथ कढ़ी और साग और चटनी। अच्छी अच्छी लगी हो रेसिपी तो वीडियो को कीजिएगा लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो रोज़ नई तरीके की रेसिपी के लिए।